तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में ईजिली कोई भी बड़ा file transfer कर सकते हो ऑफलाइन बिना internet यूज़ किए। तो दोस्तों, अगर आपको कोई छोटा फाइल जैसे कि फ़ोटो या फिर कोई छोटा वीडियो किसी को भेजना होता है तो आप इजीली व्हाट्सअप वगैरह पे भेज सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई बड़ा file transfer करना हो जैसे कि कोई 2 GB या फिर 3 GB का मूवी हो, या फिर अगर आपको कोई 100-200 फ़ोटो ट्रांसफ़र करना हो, तो ऐसे केस में व्हाट्सअप वगैरह मैसेजिंग ऐप को आप यूज़ करके ईजिली file transfer नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको कोई भी बड़ा फाइल जैसे कि कोई मूवी file transfer करना है अपने एक मोबाइल से अपने दूसरे मोबाइल में एक free एप्लीकेशन को यूज़ करके, जो कि गूगल द्वारा प्रोवाइड किया जाता है और बिल्कुल ऑफलाइन काम करता है। तो वीडियो यहाँ पे बहुत ही यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, दो मोबाइल के बीच में file transfer करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि गूगल्स का ऐप है और इसका नाम है फाइल्स बाय गूगल। तो दोस्तों, फाइल्स बाय गूगल एप्लीकेशन को यूज़ करके आप 50 MB पर सेकेंड से भी ज़्यादा स्पीड से फाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं दो मोबाइल के बीच में। तो यहाँ पे आपको स्पीड बहुत ज़्यादा मिलता है। तो इस तरह से आप 1 मिनट से भी कम टाइम में 1 GB से भी बड़ा file transfer कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च में जाके आपको सर्च करना है फाइल्स बाय गूगल। तो यहाँ पे सजेशन में आ गया फाइल्स बाय गूगल। तो आपको एग्जैक्टली यही सर्च करना है और ये ऐप ढूंढ के निकालना है। तो देख सकते हो इस ऐप की रेटिंग बहुत अच्छी है 4.6 और इसका साइज़ भी बहुत कम है 6.7 MB। और इस ऐप की पॉपुलैरिटी का पता आप इसके डाउनलोड से भी लगा सकते हो। 100 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इस ऐप को ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है और यूज़ कर रहे हैं। तो ये गूगल का ऐप है और आपको पता होगा गूगल के ऐप बहुत ही अच्छे होते हैं। इंस्टॉल पर टैप करके इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने files by Google app install कर लिया है। यहाँ पे आपको सिंपली इस ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे टैप कर लेना है और यहाँ पे आपसे जो भी परमिशन मांगा जाए आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद जो भी एक्सेस मांगा जाए आपके सेटिंग से, आपके सेटिंग में आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद ये ऐप आपका कम्प्लीटली ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है। वैसे ये ऐप सिर्फ file transfer करने के लिए नहीं है, आप इसमें अपने डिवाइस को क्लीन भी कर सकते हो, अपने फाइल को ब्राउज़ कर सकते हो और यहाँ पे आपको शेयर का तो ऑप्शन मिलता ही है। तो यहाँ पे मैं इसी फीचर के बारे में बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको शेयर पे टैप करना है और यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है fast file sharing without internet. तो ये ऐप आपको उन दोनों मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है और ओपन कर लेना है जिनके बीच में आप file transfer करना चाहते हो। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने दोनों ही फ़ोन में फाइल्स बाय गूगल इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया है और इस ऐप को ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे मैं इस बड़े वाले फ़ोन से इस छोटे वाले फ़ोन में कोई भी file transfer करना चाहता हूँ। फाइल मीन्स एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे कोई भी वीडियो या फिर फ़ोटो, तो मैं इस बड़े वाले फ़ोन में सेंड पे टैप करूँगा और यहाँ पे मुझे कंटिन्यू पे टैप करना है और यहाँ पे आपसे फिर से कोई परमिशन मांगा जाए तो आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे आपको अपना नाम दे देना है, यूज़र नेम, और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे टैप कर देना है। उसके बाद दूसरे फ़ोन में यहाँ पे आपको इसी पे टैप करना है।
और दूसरे फ़ोन में भी आप अगर पहली बार यूज़ कर रहे होगे तो यहाँ पे भी आपको अपना नाम इंटर करना पड़ेगा सारे परमिशन को अलाउ करके। तो देख सकते हो मेरे इस फ़ोन में जो मेरा नाम है फ्रेंड, यहाँ पे मेरे इस फ़ोन में शो हो रहा है बड़े वाले फ़ोन में। यहाँ पे मुझे इस पर टैप कर लेना है और यहाँ पे मेरा कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाता है। तो दूसरे फ़ोन में मुझे यहाँ पे कनेक्ट पे टैप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टेड हो चुका है दोनों ही फ़ोन। अब मैं इस छोटे वाले डिवाइस में कोई भी फाइल रिसीव कर सकता हूँ इस बड़े वाले डिवाइस से, क्योंकि मैंने इसमें रिसीव पे टैप किया था और इस पर मैंने सेंड पे टैप किया था। तो एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे इस फाइल को सेंड करना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ पे इस पर टैप करना है। और भी यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है, मीन्स आपके डिवाइस में जो भी वीडियो, ऐप, इमेज, audio जो भी है यहाँ पे आप अलग अलग ऑप्शंस पे जाके चूज़ कर सकते हो और सेंड कर सकते हो। तो एग्जांपल के लिए मैं इसी फाइल को सिर्फ सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको फाइल सेलेक्ट करने के बाद सेंड पे टैप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे बड़े वाले फ़ोन से छोटे वाले फ़ोन में file transfer कर दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पे आप बैक करते हो तो आपको डिस्कनेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो इसी तरह से आप ईजिली दो फ़ोन्स के बीच में फाइल्स बाय गूगल ऐप को यूज़ करके offline without internet file transfer कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इसी टाइप के छोटे छोटे यूज़फुल वीडियो आगे भी देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा अगर आपको कोई स्टेप समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल इस चैनल से जुड़े रहें। अभी के लिए बाय बाय।